नमस्कार साथियों, आपके अपने YouTube channel active academy पर मैं दीपक योगी एक बार फिर से आपका स्वागत करने जा रहा हूं। और आज की जो हमारी क्लास रहने वाली है वो रहने वाली है साइंस फैक्ट की, यानी साइंस में जो भी प्रीवियस ईयर में हमारे क्वेश्चन आए हुए हैं उनकी जो करंट है वो क्लासेस आपके सामने लेके आए हैं। जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, आप इन क्वेश्चंस को लास्ट तक बने रहेंगे। मेरे हिसाब से अगर आप इन क्वेश्चंस को बनते रहेंगे, देखते रहेंगे, 20 क्वेश्चन है और मेरी कोशिश है कि 20 का 4 गुना यानी हर ऑप्शन का 4 आपको कराने की कोशिश रहेगी। तो देखते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से हम शुरुआत कर रहे हैं। क्वेश्चन जो हमारा फर्स्ट है वो क्या कह रहा है गाइज? क्वेश्चन फर्स्ट गाइज कह रहा है कि वायुमंडल में वायुमंडल में आर्द्रता को मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है। देखो साइंस है ना, वैसे तो काफी इजी होता है, लेकिन इसके जो वर्ड्स होते हैं वो वर्ड्स को थोड़ा सा हमें कंफ्यूजन क्रिएट कर सकता है। तो हमारा प्रश्न कह रहा है कि वायुमंडल में जो आर्द्रता है उसको मापने के लिए किस यंत्र का हम उपयोग करते हैं। इसका जो हमारा आंसर रहता है वो रहता है हमारा हाइग्रोमीटर। लेकिन बच्चे कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं, जैसे कि हाइग्रोमीटर अगर आ गया ऑप्शन बी और हाइड्रोमीटर फर्स्ट आ गया, तो फर्स्टली हमारे पास जो होता है ना वो गलत पे निगाह जाती है हमारी, ठीक है। फर्स्टली निगाह कहाँ पे जाती है हमारी, गलत पे निगाह जाती है। तो हम क्या कर देते हैं, हाइड्रोमीटर कर देते हैं, जबकि ये हमारा क्या है ऑप्शन गलत है। अब मैं इसका रीजन बताने वाला हूं कि हमारे जो ये कैसे इसको हम एक्सप्लेन करने वाले हैं। ये एक्सप्लेनेशन ये है कि जो हाइग्रोमीटर होता है वो गाइज आर्द्रता को मापन करता है, जो भी वायुमंडल की आर्द्रता होगी उसको मापन करता है। हाइड्रोमीटर क्या करता है भैया? हाइड्रोमीटर होता है वो आपेक्षिक घनत्व को मेजर्ड करता है। किसको मेजर्ड करता है? आपेक्षिक घनत्व को मेजर्ड करने का काम करना का, काम करता है। नेक्स्ट आता है बैरोमीटर। बैरोमीटर क्या करता है गाइज? बैरोमीटर गाइज हमारा क्या करता है? बैरोमीटर जो होता है वो वायुमंडलीय दाब को मेजर्ड करने का काम करता है, यानी कि जो भी A M U, A M U से हम मेजर्ड करते हैं यानी वायुमंडलीय दाब, और उसको मेजर करने का जो हमारे पास यंत्र होता है वो होता है हमारे पास बैरोमीटर। अगला हमारे पास आता है पायरोमीटर। पायरोमीटर क्या करता है गाइज? पायरोमीटर होता है जो उच्च तापमान मेजर करता है। किसके लिए? विकिरणों के थ्रू जो तापमान बढ़ता है, विकिरणों के थ्रू आउट जो तापमान बढ़ता है और उसके हाई टेम्परेचर को मेजर करने का काम कौन करता है? पायरोमीटर करता है। सो मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर गाइज। क्वेश्चन नेक्स्ट क्या कह रहा है? निम्न में से कौन सी अदिश राशि है? तो गाइज आपने अदिश और सदिश राशियों के बारे में सुना होगा। सदिश राशियां वे राशियां होती हैं जो जिनको एक्सप्लेन करने के लिए, जिनको बताने के लिए हमें उसके परिणाम के साथ साथ दिशा की भी जरूरत होती है, और अदिश राशियां वे राशियां होती हैं जिनको बतलाने के लिए केवल हमें उनके परिणाम की आवश्यकता होती है, दिशा की किसी भी प्रकार से आवश्यकता नहीं होती है। तो हमारे पास ऑप्शन है चार, कौन कौन से? कार्य, पहला ऑप्शन है कार्य, दूसरा ऑप्शन हमारे पास वेग, तीसरा ऑप्शन है बल और चौथा ऑप्शन हमारे पास है त्वरण। तो हमारा इसमें ऑप्शन क्या बनता है भाई? वेग होता है, वेग और वेग के बाद आता है हमारा त्वरण। वेग और त्वरण दोनों ही हमने पढ़ा है कि वो दोनों ही क्या राशियां हैं, सदिश राशियां हैं। और बल होता है, बल भी सदिश राशियों में आता है। आपने पढ़ा होगा कि बल को आ, किसी भी दिशा में लगाने पर ही बल के थ्रू आउट क्या होती है, जगह में परिवर्तन होता है उस दिशा में। तो अब हमारे पास बचता ऑप्शन हमारा ए, यानी कि कार्य। कार्य क्या है? कार्य गाइज हमारी क्या है, अदिश राशि होती है। अब मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं, वैसे मैंने एक्सप्लेन कर दिया है लेकिन हम देख लेते हैं हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट को। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या कह रहा है, वे राशियां जिनका वे राशियां जिनका केवल परिणाम परिमाण, जिनका केवल परिमाण होता है यानी केवल मैग्नीट्यूड होता है और दिशा नहीं होती है, तो वो राशियां कहलाती हैं अदिश राशियां। अब अदिश राशियों में आप काउंट किस किस को करते हो, तो जनरली हमसे पूछा जाता है द्रव्यमान, कार्य, ठीक है, द्रव्यमान और कार्य। उसके साथ साथ है हमारे पास दूरी। दूरी दूरी दोस्तों हमारे पास अदिश राशि होती है। अगर हमसे पूछा जाता है विस्थापन, तो विस्थापन गाइज सदिश राशि में काउंट होता है। उसके बाद आता है हमारे पास समय, चाल। चाल हमारे पास अदिश होती है, जबकि वेग जो होता है हमारे पास वेलोसिटी, वेलोसिटी हमारे पास सदिश होता है। उसके बाद आता है दाब। दाब और बल की बात करें तो दाब हो गया, बल जो होता है हमारे पास सदिश होता है, दाब अदिश राशि होती है। शक्ति, सामर्थ्य, आवेश, विद्युत धारा। विद्युत धारा जनरली आप कहोगे कि सर विद्युत धारा है वो तो हमेशा प्लस की ओर बहती है, उसमें सदिश होना चाहिए, लेकिन वो भी उसको एक्सप्लेन करने के लिए हमें किसी प्रकार से दिशा की जरूरत नहीं होती है। विद्युत धारा इसलिए अदिश राशि होती है। विद्युत विभव, तापमान, आयतन इत्यादि ये सब सारी अदिश राशियां होती हैं। तो गाइज ये हमें आगे आने वाले फ्यूचर एग्जाम्स के लिए याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा प्रतिबल। प्रतिबल यानी कि तनाव, ठीक है, तनाव जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं स्ट्रेस। स्ट्रेस ये वो सर वाली स्ट्रेस नहीं है, मेंटली स्ट्रेस नहीं है, ये हमारे प्रतिबल यानी तनाव की स्ट्रेस की एसआई इकाई क्या है। थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं प्रतिबल को या स्ट्रेस को। आपने देखा होगा कि पानी की बूंद होती है, जब हम ऊपर से गिराते हैं तो वो आखिर में गोल होकर ही गिरती है, गोल होकर नहीं गिरने की कोशिश करती है। या आपने कभी आ, किसी आ, शहद की बूंद को डालने की कोशिश की होगी कभी आ, किसी प्लेन पे या समतल जगह पे, तो शहद की बूंद जो गिरती है वो गोल होकर ही गिरने की कोशिश करती है। That's it. सो अब बात करते हैं हम प्रतिबल की एसआई इकाई की। एसआई मीन होता है जो हमारी स्टैंडर्ड जो यूनिट है उस वो क्या है, और स्टैंडर्ड यूनिट क्या है हमारी, प्रतिबल की स्टैंडर्ड यूनिट जो है हमारी <coughs> वो आती है हमारी पास्कल। <coughs> सॉरी, क्या आती है गाइज? पास्कल आती है हमारी, पास्कल। ये हमारा आंसर हो जाएगा राइट, बी ऑप्शन हो जाएगा राइट। पास्कल जो हमारी किसकी इकाई भैया? प्रतिबल की इकाई है, स्ट्रेस की इकाई है। तो सर बाकी इकाइयां किसकी हैं? तो बाकी इकाइयों के बारे में देख लेते हैं, बाकी इकाइयां किस किस की हैं भाई। बाकी इकाइयां हैं प्रति एकांक क्षेत्रफल पर, प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगाए गए बल को हम प्रतिबल कहते हैं। प्रति एकांक क्षेत्रफल पर आप जो बल लगाएंगे, प्रति एकांक क्षेत्रफल यानी हम ये जो वैल्यू है इसको हम क्या कहेंगे? स्ट्रेस कहेंगे या प्रतिबल कहेंगे, ठीक है। और इसकी जो एसआई मात्रक रहेगा, एसआई मात्रक भाई बल का मात्रक क्या होता है? न्यूटन होता है, ठीक है। बल का मात्रक क्या होता है? न्यूटन। और एरिया का मात्रक क्या होता है? मीटर स्क्वायर होता है भाई, मीटर स्क्वायर होता है। और न्यूटन बटे मीटर स्क्वायर को ही हम क्या कहते हैं गाइज? पास्कल कहते हैं। I hope समझ में आ रहा होगा आपको। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। ओके सो मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है कि भाई आयतन की जो एसआई इकाई है वो क्या है? आयतन की एसआई इकाई के बारे में पूछा गया। आयतन को आप लोगों को सबको पता है कि भाई आयतन जो होता है वो घन में निकाला जाता है, क्यूब में निकाला जाता है। लेकिन हम जो ज्ञात करने वाले उसके एसआई यूनिट के बारे में बात करने वाले हैं। तो एसआई यूनिट जो है वो आयतन की वो किसमें मेजर्ड किया जाता है दोस्तों? वो किया जाता है हमारा घन मीटर में। किसमें मेजर्ड किया जाता है? घन मीटर में। एसआई यूनिट ही घन मीटर, बाकी सारी ऐसी बात नहीं है कि भाई सारी इकाइयां आयतन की नहीं है, सभी इकाइयां आयतन की होती हैं। ये जो सीजीएस इकाई है ये डेसीमीटर होता है जो सीजीएस से भी छोटा होता है, और घन इंच भी आपके यूज किया जाता है। लेकिन हम बात कर रहे हैं ओनली किसकी? एसआई इकाई के बारे में। तो एसआई इकाई हमारा क्या हो जाएगा? घन मीटर। दोस्तों वैसे क्वेश्चन ये कंफ्यूज करने वाला है क्योंकि आप देखते हैं घन सेंटीमीटर को क्या करने वाले हैं, क्लिक करने वाले हैं, क्योंकि हमें तो याद है ना वो चीजें कि भाई सीजीएस मात्रक है, एमक्यूएस मात्रक है, एसआई यूनिट है या फिर एफपीएस है, तो वो सब याद है। लेकिन हम देखते हैं ये फिर आगे के ऑप्शन चेक ही नहीं करते, जो हमारी सबसे बड़ी मिस्टेक होने, होने वाली है। एसआई मात एसआई इकाई के बारे में पूछा गया है, उसका आंसर रहेगा हमारा घन मीटर। That's clear everyone. बात कर लेते हैं भाई आयतन को कैसे लिखते हैं। आयतन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है भैया द्रव्यमान यानी कि मास डिवाइड बाई डेंसिटी, ठीक है। मास द्रव्यमान, द्रव्यमान बटे घनत्व यानी कि मास डिवाइड बाई डेंसिटी। और बात करें इसकी तो इसका मास को अगर आप लिखना चाहेंगे तो मास को किससे लिखते हैं? मास को भैया हम लिखते हैं केजी से, ठीक है। और यस, तो हम बात करते हैं इसके एसआई, एसआई मात्रक की। एसआई मात्रक होता है इसका घन मीटर। अगर सीजीएस का मात्रक हमसे पूछा जाता है तो हमने अभी अभी देखा था वो घन सेंटीमीटर होता है। मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर गाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहने वाला है? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जबरदस्त है, वो कहने वाला है कि ऊर्जा की एसआई इकाई क्या है। एसआई इकाई क्या है? किसकी? ऊर्जा की, एनर्जी की। हमारा एसआई यूनिट पूछा गया है हमसे। तो ऊर्जा की गाइस जो एसआई इकाई रहने वाली है वो क्या रहने वाली है? वो रहने वाली है हमारी जूल। क्या रहने वाली है? जूल रहने वाली है। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया। ऑप्शन हमारा बी है, वो क्या रहने वाला है? ऊर्जा की एसआई इकाई ही रहने वाली है। बात करते हैं हम हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट की। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या कहता है? पहले तो हम देख लें कि ऊर्जा जो होता है वो एक्चुअल में होता क्या है। कोई भी वस्तु है, अगर उस वस्तु में कार्य करने की क्षमता है तो वो कार्य करने की क्षमता ही क्या कहलाएगी? उस वस्तु की ऊर्जा कहलाएगी। जैसे कि मेरे अंदर पढ़ाने की क्षमता है तो मेरी पढ़ाने की ऊर्जा हो गई। किसी मजदूर में दीवार बनाने की ताकत होती है तो कोई कुछ काम करने की ताकत रखता है, कोई बच्चा है वो उसको बॉल को फेंकने की ताकत रखता है, तो वो सब उसके अंदर क्या है? एनर्जी है, ऊर्जा है। और सबको बता दूं ऊर्जा क्या है भैया? अदिश राशि है। ऊर्जा क्या है? अदिश राशि है। ऊर्जा को बत-, एक्सप्लेन करने के लिए आपको दिशा की जरूरत नहीं रहनी चाहिए, ओनली उसका परिमाण ही काफी होता है। एसआई मात्रक के बारे में तो बात करने वाले हैं, तो एसआई मात्रक क्या रहने वाला है? इसका जूल रहने वाला है। अगर, अगर हम ऊर्जा को ही सीजीएस मात्रक में पढ़ते हैं, देखो एसआई मात्रक जो होते हैं ना वो एमकेएस पद्धति के अकॉर्डिंग भी होते हैं। तो हम अगर किसी को हम कह रहे हैं कि भाई एमकेएस पद्धति में मात्रक क्या है, तो वो जो एसआई मात्रक वही एमकेएस पद्धति के मात्रक होते हैं। बात करते हैं सीजीएस पद्धति के बारे में। सीजीएस जो पद्धति होती है उसमें ऊर्जा का जो मात्रक है वो क्या रहने वाला है? वो रहने वाला है हमारा अर्ग। क्या रहने वाला है? अर्ग रहने वाला है। I hope समझ में आ गया होगा। अगर ऊर्जा के अन्य मात्रकों की बात करें, ऊर्जा को अन्य किन किन मात्रकों में पढ़ते हैं, तो हम पढ़ते हैं वाट सेकेंड में, वोट घंटा में और किलो वाट घंटा में। K W H, that is for very very important. आपने एक यूनिट का नाम सुना होगा, कभी आपके घरों में बिजली के बिल वगैरह आते हैं तो वो होते हैं आपके यूनिट में, लेकिन सर वो तो यूनिट तो दिखी भी नहीं हमें। तो भैया दिखता क्या है वहां पे? के डब्ल्यू एच दिखता है। के डब्ल्यू एच मीन्स किलो वाट प्रति घंटा, किलो वाट घंटा। That's clear everyone. आप मूव करते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड की ओर। नेक्स्ट स्लाइड क्या कहने वाली हमारी समय की एसआई इकाई क्या है? बड़ा इजी क्वेश्चन है भैया, हलवा क्वेश्चन है ये तो। समय की एसआई इकाई क्या है, और हम टिक करने वाले हैं घंटे पर, किस पे? घंटा पर। घंटा ऑप्शन भैया नहीं आएगा इसका।
मिनट भी ऑप्शन नहीं आएगा, क्योंकि हम बात करने वाले हैं ओनली एसआई इकाई के बारे में, जो हमारा आंसर रहने वाला है सेकंड। समझ में आ रहा है? मजे आ रहे हैं क्वेश्चंस में, मजे लेते रहें और पढ़ते रहें मन लगा के। नेक्स्ट जो हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या कहने वाला है, इंपॉर्टेंट कहने वाला है कि एसआई जो समय का मात्रक होता है वो रहता है सेकंड। क्या रहता है भैया? सेकंड रहता है। लेकिन हम कुल मूल मात्रकों के बारे में बात कर लेते हैं। जो स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड जो यूनिट है हमारी, वो जो है उसने कुल सात मात्रक हमारे कवर किए हैं। सात मात्रकों में कौन कौन से हमारे मात्रक जो हैं वो लिए गए हैं आपके, वो मात्रक आपके लिए गए भैया कौन कौन से आ, ये लेने वाले हैं। पहला होता है हमारा समय, कौन सा होता है? समय। तो समय के हमने बात कर ली भैया, सेकंड होता है। क्या रहता है समय का? सेकंड। उसके बाद आता है लंबाई। लंबाई को किससे मेजर्ड करते हैं भैया? लंबाई को मेजर्ड करते हैं मीटर से। किससे मेजर्ड करते हैं? मीटर से मेजर्ड करते हैं। That's clear. Next आने वाला हमारा द्रव्यमान। द्रव्यमान को मेजर्ड करते हैं भैया किलोग्राम से। किससे? केजी से, केजी से, मीटर से, सेकंड। That's clear. Next आने वाला तापमान, यानी कि ताप जो आपका मेजर होता है केल्विन। किससे? केल्विन से। तापमान के अन्य मात्रक आपके आते हैं डिग्री सेल्सियस, डिग्री फ़ारेनहाइट, लेकिन आपका केल्विन भी तापमान मापने का एक क्या होता है, मात्रक होता है। नेक्स्ट बात करते हैं विद्युत धारा की, यानी इलेक्ट्रिक करंट की। इलेक्ट्रिक करंट का जो मात्रक रहता है वो होता है ampere, A M P, A M P, ampere. Clear. Next आता है भैया ज्योति तीव्रता। ज्योति तीव्रता जो मेजर्ड की जाती है वो की जाती है कैंडेला से। किससे? कैंडेला से। सीडी इससे लिखा जाता है। I hope यहां तक का क्लियर हुआ होगा। मूव करते हैं भैया नेक्स्ट स्लाइड की ओर। नेक्स्ट स्लाइड क्या कह रही है आपकी? नेक्स्ट स्लाइड कहने वाली है भैया चुंबकीय प्रेरण का एसआई मात्रक क्या है। चुंबकीय प्रेरण का क्या है? एसआई मात्रक हमारे लिए क्या रहने वाला है? तो चुंबकीय प्रेरण का जो एसआई मात्रक है वो हमारे लिए रहने वाला है क्या भैया? टेस्ला रहने वाला है। ऑप्शन बी हमारा राइट हो जाएगा। क्या रहने वाला है? टेस्ला रहने वाला है। चुंबकीय प्रेरण का एसआई मात्रक वो हमारे लिए रहने वाला है टेस्ला। बात करते हैं इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट की, क्योंकि इंपॉर्टेंट पॉइंट में हमारे को अन्य ऑप्शन के बारे में भी डिटेल्स में जानकारी मिलती है। क्या है भैया? चुंबकीय प्रेरण का एसआई मात्रक टेस्ला रहता है। अगर हम टेस्ला को अगर अन्य मात्रकों के साथ रिलेट करते हैं तो क्या है भैया, एक गोश की बात कर लेते हैं पहले। एक गोश जो होता है भैया, गोश जो होता है वो किसका मात्रक होता है? वो भी चुंबकीय प्रेरण का ही मात्रक होता है और ये थोड़ा बड़ा मात्रक होता है। तो अगर हम एक गोश की बात करने वाले हैं भैया, एक गोश की बात करने वाले हैं तो एक गोश क्या रहेगा? एक गोश रहेगा एक बटे एक बटे दस की पावर चार टेस्ला।
That's clear. एक बटे दस की पावर चार टेस्ला, यानी कि ten power minus four tesla. Next है आपका एक गोस, अगर हम उसको वेबर पर मीटर स्क्वायर के अकॉर्डिंग डिवाइड करते हैं तो ड्राइव करेंगे तो उसकी वैल्यू क्या आएगी, ten power minus four weber per metre square. या we can say दूसरा भी हम इसमें बता सकते हैं भाई, वेबर जो होता है, आ, वेबर जो होता है वेबर पर मीटर स्क्वायर, वो ही आपका एक टेस्ला के बराबर होता है। That's clear everyone. Move करते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड की ओर। नेक्स्ट स्लाइड हमारी क्या कहने वाली है भैया, नेक्स्ट स्लाइड कहने वाली है किसी संगीत यंत्र की ध्वनि तीव्रता की मापन किसमें किया जाता है। भैया देखो नॉर्मल वे में भी दे सकता है इसको, ध्वनि तीव्रता का मात्रक क्या है, लेकिन क्वेश्चन को घुमाने का तरीका ही फेल करने का होता है। जो परीक्षा होती है वो भैया पास करने के लिए नहीं होती, वो फेल करने के लिए बनाई जाती है और इसलिए उस क्वेश्चन को घुमाया जाता है। क्वेश्चन क्या कर रहा है, किसी संगीत यंत्र की, अब आपका फोकस इस यंत्र पे हो जाता है, लेकिन पूछा क्या जा रहा है, एक्चुअली पूछा जा रहा है ध्वनि तीव्रता मापी जाती है तो वो किससे मेजर्ड की जाती है। तो हमारी जो मेजर्ड की जाती है उसको ध्वनि तीव्रता का जो मात्रक है यानी कि वो किससे मेजर्ड की जाएगी, तो वो हमारा ऑप्शन रहने वाला है डेसिबल, डीबी। क्या रहने वाला भैया, dB, decibel. Is it clear everyone? तो मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन के, इसके इंपॉर्टेंट की ओर। भाई महो क्या है, लक्स क्या है, क्या हेनरी क्या है, तो ये हमारी बताती है इंपॉर्टेंट पॉइंट की स्लाइड। इंपॉर्टेंट पॉइंट की स्लाइड क्या कहती है भाई, इंपॉर्टेंट पॉइंट की स्लाइड कहती है ध्वनि की तीव्रता डेसिबल में मेजर्ड की जाती है, लेकिन अगर हम चालकता की बात करें तो वो मेजर्ड की जाती है किससे, महो से। किससे मेजर्ड की जाती है, महो से मेजर्ड की जाती है। और स्वप्रेरण, स्वप्रेरण सेल्फ इंडक्शन जो होता है उसका जो मात्रक होता है वो होता है हेनरी। क्या होता है भैया, हेनरी होता है। बात करते हैं सर लक्स, ये लक्स वो साबुन नहीं है नहाने वाला, ये लक्स साबुन नहीं है भैया, ये है हमारा मात्रक। तो सर लक्स कौन सा है भाई, कौन सा मात्रक है, ये है प्रदीपन का मात्रक। किसका मात्रक है ये, प्रदीपन का मात्रक है भैया। मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड की और नेक्स्ट स्लाइड क्या कह रही, देखो देखो भाई जल्दी से देखो। नेक्स्ट स्लाइड कह रही कि आवृत्ति मापने की इकाई का नाम बताइए। आवृत्ति को किससे मेजर्ड किया जाता है, आवृत्ति को मेजर्ड किससे किया जाता है गाइस? आवृत्ति को मेजर्ड करने के लिए आप लोग बताएं, जल्दी से बताएं मेरे को भाई क्या मेजर्ड कर सकते हैं इसमें। तो आवृत्ति को मेजर्ड करते हैं भैया हर्ट्ज से। किससे मेजर्ड किया जाता है सर, हर्ट्ज से मेजर्ड किया जाता है। तो भैया फैराड, पोइज, अर्ग क्या है, इनके बारे में जान लीजिए। अर्ग के बारे में तो अभी अभी जाना ही था, लेकिन फिर भी हम बताएंगे आपको इंपॉर्टेंट स्लाइड्स में। इंपॉर्टेंट स्लाइड क्या कहते हैं भाई, आवृत्ति फैली बात तो हम बात करते हैं आवृत्ति होती क्या है। आवृत्ति होती है कोई भी माध्यम हो उसमें कंपन करता हुआ कोई भी कण, किसी भी माध्यम में कंपन करता हुआ कोई कण एक सेकंड में जितने कंपन कर लेगा सर उसे क्या कहेंगे? आवृत्ति कहेंगे। मतलब कि एक माध्यम कोई भी ले लीजिए, चाहे वायु ले लीजिए, चाहे जल ले लीजिए या कोई भी माध्यम ले लीजिए, अगर उसमें कोई कण कंपन कर रहा है तो एक सेकंड में उसके जो कंपनों की संख्या रहेगी वो कहलाएगी आपकी आवृत्ति, that is आवृत्ति। और इसको हम मेजर्ड करते हैं भैया किससे? हमारा जो मात्रक रहने वाला है भाई, मात्रक रहने वाला है वो क्या रहने वाला है भैया? वो रहने वाला है हर्ट्ज। क्या रहने वाला है? हर्ट्ज रहने वाला है। ये हो गया उसका मात्रक। अब बात करते हैं भैया आगे की। भैया आगे क्या होता है सर? इस मात्रक को हम ये कह सकते हैं क्या, एन की वैल्यू वन अपॉन टी। भाई एक सेकंड में कितने कंपन होंगे, यानी इकाई इकाई सेकंड में कितने कंपन होंगे, वही क्या है, हर्ट्ज है सर। तो हम इसको कह सकते हैं ये हर्ट्ज का फॉर्मूला भी हो गया। अगर आपको समय दे रखा है कि भाई इतने समय में एक कंपन हो रहा है तो हम उसकी आवृत्ति निकाल सकते हैं। मूव करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आ रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा? नेक्स्ट क्वेश्चन कहने वाला है भैया पराध्वनिक गति का मापांकन किस इकाई से होता है? भाई अलग अलग मात्रक का है ना, तो मात्रकों की तो क्लास ही है हमारी, तो मात्रक क्लियर हो जाएंगे, सारा आपको क्लियर होने वाला है। बट आप देखेंगे पराध्वनिक गति का, पराध्वनिक गति का मापांकन किस इकाई से होता है? तो पराध्वनिक गति का मापांकन जो होने वाला भैया वो करते हैं भैया मैक संख्या से। किससे? मैक नंबर से। मैक संख्या किससे होती है? मैक संख्या, मैक संख्या होती है भैया। और आगे की बात करें भाई हर्ट्ज के बारे में आपको बता दिया किसका है, अभी अभी बताया तो आप कमेंट में लिख भी सकते हैं, नोट के बारे में बता सकते हैं और रिएक्टर के बारे में भी बता सकते हैं। चलो देख लेते हैं भैया, तुम तो बताने नहीं वाले हो, तो देख लेते हैं हम आगे क्या है। सर पराध्वनि गति का मापांकन मैक संख्या, मैक नंबर के थ्रू किया जाता है, पराध्वनि को मैक संख्या से मेजर्ड किया जाता है। बात कर लेते हैं हर्ट्ज। हर्ट्ज अभी अभी बताया था आवृत्ति का मात्रक है। नोट क्या करता है? नोट चाल का मात्रक होता है। नोट क्या करता है? चाल का मात्रक होता है। ये समुद्री चाल का मात्रक होता है। एक्चुअली बताऊं मैं आपको, समुद्र में जो दूरी चली जाती है उसको मेजर्ड करते हैं, सॉरी स्पीड को, और जो कि एक समुद्री मील, समुद्री मील एक पॉइंट आठ पांच दो किलोमीटर प्रति घंटा के बराबर होता है, समुद्री मील प्रति घंटा। क्योंकि ये चाल है तो आपको पता है कि भाई प्रति घंटा की स्पीड से ली जाएगी एक समुद्री मील। और एक समुद्री मील में कितने किलोमीटर होते हैं, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये चीजें भैया इंपॉर्टेंट है, नोटिस कर लेना। एक पॉइंट आठ पांच दो किलोमीटर जो होती है वो एक समुद्री मील के बराबर होती है। बात कर लें भैया रिएक्टर क्या है सर? रिएक्टर जो होता है वो भूकंप की तीव्रता को मापने का पैमाना होता है। रिएक्टर क्या है? ये भूकंप की तीव्रता को मापने का पैमाना होता है भैया। बात कर लेते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहने वाला है? नेक्स्ट क्वेश्चन कहने वाला है भैया हमारा न्यूटन किसकी इकाई है भैया? देखो कभी आपको क्या दे सकता है, कभी आपको भौतिक इकाई दे सकता है, भौतिक इकाई देने के बाद पूछ सकता है आपको मात्रक, मात्रक दे के आपसे भौतिक इकाई पूछ सकता है। तो कह रहा है कि न्यूटन किसकी इकाई, न्यूटन किसका मात्रक है? तो न्यूटन किसका मात्रक है भैया? तो जल्दी से बताएंगे, न्यूटन हमारा मात्रक है किसका? बल का। न्यूटन किसका मात्रक हमारा? बल का, फोर्स का मात्रक है। तो सर अभी तो आपने फोर्स का मात्रक कुछ और बताया था भैया, फोर्स होता है क्या है? फोर्स होता है एम ए, एम ए। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं भैया? एम का तो होता है केजी और ए यानी होता है एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन का क्या होता है भाई? Metre per second square, clear, metre per second square. तो यानी हम इसको क्या कह सकते हैं? न्यूटन। क्या कह सकते हैं भैया? न्यूटन कह सकते हैं सर जी। ठीक है, मूव करते हैं हम इसमें अपनी इंपॉर्टेंट स्लाइड की ओर। इंपॉर्टेंट स्लाइड क्या कहती है भैया? इंपॉर्टेंट स्लाइड कहती है भैया कि जो बल होता है उसका एसआई मात्रक क्या होता है? न्यूटन। सीजीएस प्रणाली में इसको डाइन को बराबर कहते हैं भाई। डाइन वो डराने वाली डाइन नहीं है, ये मात्रक है। क्या है ये? मात्रक है। सीजीएस पद्धति में हम इसको क्या कहते हैं? डाइन। और न्यूटन की वैल्यू क्या होती है? एक न्यूटन में होता है भैया दस की पावर पांच डाइन, दस की पावर पांच डाइन होती है। Is it clear everyone? Next हम मूव कर रहे हैं अगली स्लाइड की ओर। अगली स्लाइड क्या कहती है हमारी? बार किसकी इकाई है? बार बार नहीं है ये, ओनली बार है, ये ओनली बार है भैया, बार बार नहीं है ये। तो बार किसकी इकाई है? बार इकाई है भैया वायुमंडलीय दबाव की। वायुमंडलीय दबाव जो होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, उसकी इकाई होती है हमारी क्या? बार होती है। ऑप्शन डी हमारा रहने वाला है राइट। बात करते हैं दूसरे मात्रकों की। दूसरे मात्रकों के एसआई मात्रक भी आपको वैसे करवा दिए हैं, लेकिन फिर से हम देखेंगे इसको। वायुमंडलीय दाब को बैरोमीटर द्वारा, बैरोमीटर इसका क्या होता है? यंत्र होता है, ये भी हमने इसी वीडियो में बताया है आपको। और बार वायुमंडलीय दबाव की इकाई है, बार के बराबर होता है दस की पावर पांच न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। आपको याद रहना चाहिए ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मूव करते हैं हमारा next question, question number thirteen क्या कहता है भैया? कार्य तथा ऊर्जा, और उन दोनों की भी इकाई एक ही है, और वो दोनों की इकाई क्या है, और जो इस क्वेश्चन में आपको गिवन है भैया। ए ऑप्शन है जूल, बी ऑप्शन है एम्पियर, सी ऑप्शन है किलोग्राम और डी ऑप्शन है मीटर। तो इनमें से हमारा क्या आंसर रहने वाला है? तो हमारा इसमें आंसर रहने वाला है सर जी जूल। क्या रहने वाला है? जूल। कार्य तथा ऊर्जा दोनों की इकाई क्या है? जूल। एम्पियर किसकी इकाई है? एम्पियर आपने पढ़ लिया, विद्युत धारा की है। मीटर किसको मापता है भैया? मीटर मापता है सर दूरी को या विस्थापन को, किलोग्राम द्रव्यमान को मेजर करने का कार्य करता है।
कार्य तथा ऊर्जा का मात्रक जूल होता है तथा किसी वस्तु पर लगाकर विस्थापन उत्पन्न किया जाता है तो इसे बल द्वारा किया गया कार्य कहते हैं। तथा बल तथा बल की दिशा में विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है भैया, ये इंपॉर्टेंट चीज है। जो कार्य होगा वो क्या होगा, बल की दिशा में विस्थापन के गुणनफल के बराबर होगा। तथा कार्य एक अदिश राशि है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। इसका मात्रक क्या है, न्यूटन पर metre, newton sorry newton metre, newton गुणा मीटर होता है ना, क्योंकि एफ मैंने अभी अभी बताया भैया जो होता है डब्ल्यू, डब्ल्यू क्या होता है भैया, डब्ल्यू होता है सर एफ डॉट डी, बल और विस्थापन, एफ डॉट डी। तथा इसका जिसे क्या कहते हैं, जूल भी कहते हैं, यानी न्यूटन न्यूटन गुणा मीटर को ही जूल कहते हैं। मूव करते हैं भैया हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो भैया नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि खालिस्तान गतिशील श्यानता की इकाई है, गतिशील श्यानता की इकाई है। भाई श्यानता क्या होती है और गतिशीलता क्या होती है, ऐसा इकाई क्या होती है? तो आपके पास ऑप्शन है न्यूटन प्रति मीटर, बी ऑप्शन है पास्कल सेकंड, सी ऑप्शन है न्यूटन प्रति मीटर वर्ग और डी ऑप्शन है आपका पास्कल मीटर। तो इसमें आपका क्या आंसर रहने वाला है सर जी? हम जाने वाले हैं ऑप्शन बी के साथ, पास्कल सेकंड। पास्कल सेकंड जो होता है वो गतिशील श्यानता की एसआई इकाई होती है। तो बात कर रहे थे हमारी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या एक्सप्लेन करने वाला है, कह रहा है कि श्यानता द्रव का वह गुण होता है। पहले श्यानता के बारे में बात कर लें कि श्यानता द्रव का कौन सा गुण है भाई। देखो भाई, जिसके कारण वह क्रमशः अपनी दोनों परतों में होने वाली सापेक्षिक गति का विरोध करता है। इसको मैं एक्सप्लेन करूंगा भाई। जैसे आप एक बाउल के अंदर कोई ऑयल लेते हैं या पानी लेते हैं और आप उसको थोड़ा सा बर्तन को आप या जो अपना वेसल उसको टेढ़ा भी कर लेते हैं, तो आपने देखा होगा कि कुछ जो तेल होता है उसके झुकाव के साथ आ जाता है, लेकिन कुछ ऑयल होता है उसके साथ चिपका रह जाता है और वो रुकता है, वहीं पे रुकने की कोशिश करता है, यानी वो अपनी गति का क्या कर रहा है, विरोध। और यही आपका क्या कहलाता है, श्यानता। तो श्यानता जो होती है वो किन किन के बीच में मिलेगी भाई? श्यानता मिलेगी केवल दो द्रव्यों के बीच में, गैसों के बीच का भी है गुण होता है, ठोसों में श्यानता नहीं पाई जाती। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, श्यानता जो होती है केवल हमारे द्रव और गैसों में ही मिलती है, ठोसों के अंदर कोई श्यानता नहीं होती है। बात करते हैं श्यानता का जो एसआई मात्रक होता है वो क्या होता है। श्यानता का जो एसआई मात्रक होता है वो होता है डेका पॉइज या पॉइजली, डेका पॉइज या पॉइजली, और इसे ही हम क्या कहते हैं, पास्कल सेकंड। क्या कहते हैं इसे, पास्कल सेकंड। मूव करते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहने वाला है गाइज? नेक्स्ट क्वेश्चन कहने वाला है कि निम्नलिखित में से कौन सी राशि का मात्रक जूल नहीं है। भाई क्वेश्चन का तो हमने बता ही दिया था, ये तो फेल करने के लिए लेने वाला है भाई। अब फेल करने के लिए एग्जाम लेगा तो भाई फेल करके तो मानेगा ही, लेकिन हम वो बच्चे नहीं हैं जो हम हार जाएंगे, क्योंकि हमने मेहनत उस लेवल से की है। बात करते हैं कौन सा राशि जो उसका मात्रक जूल नहीं है, तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन में आपका फर्स्ट जो ऑप्शन है वो यांत्रिक ऊर्जा दे रखा है आपको, कार्य भी दे रखा भैया, ऊष्मा भी दे रखा और सामर्थ्य, सामर्थ्य यानी कि पावर, पावर बोले तो भैया शक्ति, शक्ति फॉर शक्तिमान। अब क्या रहने वाला है भैया, आपने अभी भी पढ़ा था भैया ऊर्जा और कार्य तो सर जी सिमिलर होते हैं, और ऊष्मा भी एक प्रकार की ऊर्जा है, और जो ऊर्जा होता है उसके मात्रक जूल होते हैं। तो हमारा बच गया ऑप्शन कौन सा, डी। तो डी ऑप्शन हमारा हो जाएगा राइट आंसर। भैया सामर्थ्य जो होता है यानी कि पावर, शक्ति, उसके एसआई मात्रक क्या होती है, शक्ति का मात्रक होता है वाट, और जूल जो होता है वो ऊर्जा का और कार्य का मात्रक रहता है। आप देख लेते हैं हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या करा भाई। इंपॉर्टेंट पॉइंट कहने वाला है कि कार्य करने की दर को शक्ति या सामर्थ्य कहते हैं। कार्य करने की दर, कार्य करने की दर यानी कि सर W और बटे में time, that is clear for your power, ठीक है, पावर यानी कि W अपॉन टाइम। ये तो हमारी हो गई कार्य करने की दर। तो कार्य करने की दर क्या हो गई भैया, एसआई मात्रक तो इसका वर्ड है। अश्व शक्ति, एक हॉर्स पावर से भी डिपेंड करते हैं इसको, अश्व शक्ति एचपी, एचपी भी कई बार बोल देते हैं ना, ये इतनी मोटर कितने एचपी की है भाई, ये फलानी मोटर ये कितने एचपी की है। तो अब हम देखते हैं कि एचपी में कितने वोट होते हैं भाई। एक अश्व शक्ति की बात करें तो उसमें होते हैं भैया सात सौ छियालीस वोट। कितने वोट रहने वाले हैं, एक अश्व शक्ति यानी कि एक एचपी में वोट रहते हैं हमारे सात सौ छियालीस वोट। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर भाई चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहने वाला भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन कहने वाला है कि निम्नलिखित में से शक्ति का मात्रक कौन सा है। भाई जैसे कि हमने बताया था वैसे ही इसका क्वेश्चन मिल गया है। अब शक्ति का मात्रक भैया आप लोग बताने वाले हैं, इसमें शक्ति का मात्रक हमारा क्या रहने वाला है। तो शक्ति का मात्रक रहने वाला हमारा जूल प्रति सेकंड। सर अभी तो आपने वाट बताया था, भाई वाट भी तो है, दूसरे भी तो मात्रक हैं, जूल प्रति भी मात्रक हो सकता है, क्योंकि जूल होता है किसका, अभी हमने बताया था भाई पावर होता है डब्ल्यू अपॉन में टाइम, और डब्ल्यू का मात्रक क्या होता है, यानी वर्क का मात्रक होता है क्या, जूल, और टाइम का मात्रक क्या होता है भैया, सेकंड, तो जूल प्रति सेकंड। ऐसे भी तो मात्रक निकलते हैं। बात कर लेते हैं आगे की। ये सब मैंने एक्सप्लेन कर दिया भाई, एक वाट यानी कि एक जूल प्रति सेकंड, शक्ति का एसआई मात्रक वाट होता है। एसआई मात्रक की बात करते हैं तो वाट होता है, अगर अदर मात्रक के बारे में बात करें तो दूसरे मात्रक भी हमें याद रखने पड़ते हैं।
सो, बात करते हैं नेक्स्ट स्लाइड की। नेक्स्ट स्लाइड क्या कहने वाली कि जड़त्व आघूर्ण, जड़त्व आघूर्ण आपका क्या है? तो जड़त्व आघूर्ण का मात्रक आपका क्या रहने वाला है? जड़त्व आघूर्ण का हमारा मात्रक ऑप्शन दे रखे भैया हमें किलोग्राम मीटर प्रति metre, newton second, kilogram metre square और मीटर पर सेकंड। तो हमारा ऑप्शन रहने वाला है इसमें सी, किलोग्राम मीटर स्क्वायर। भैया देखते हैं क्या कहता है kilogram metre square. Kilogram metre square, पहले तो हम बात करते हैं जड़त्व, जिसको बोलते हैं इनर्शिया। इनर्शिया की जो नियम होता है वो सर्वप्रथम किसने दिया था? वो दिया था भैया गैलीलियो ने। जड़त्व होता क्या है? जड़त्व होता है कोई भी वस्तु जो अपनी गति का विरोध करती है वो उसका गति का विरोध करने का जो कारण होता है वो उसका जड़त्व होता है, ठीक है। और बाद में न्यूटन ने इसको विस्तृत वर्णन किया गया था और जो हमने देखा था न्यूटन का जो प्रथम नियम है जिसको जड़त्व का नियम भी कहते हैं, और जड़त्व के नियम के अकॉर्डिंग ही तो जड़त्व दो वैज्ञानिक थे जिन्होंने अपना काम करने की कोशिश की, पहले थे गैलीलियो और दूसरे थे न्यूटन। जड़त्व आघूर्ण जो होता है वो पिंड के समस्त द्रव्यमान तथा उससे दूरी, दूरी बोले तो भाई जैसे कि मेरे को ये आ, कोई पेच वगैरह है वो कसना है या हेडपंप वगैरह उस पर फोर्स लगाना है, तो आपको फोर्स कहाँ पे लगा रहा है और आपका जो फोर्स है ना वो कितनी दूरी पे काम करने वाला है, वो होती है उस बल की क्रिया रेखा और उस क्रिया रेखा के वर्ग के बराबर होता है। यानी कि जो आपका टोरिक जो होता है यानी कि इनर्शिया जो रहता है वो आपका रहने वाला है एम यानी कि मास और जो आपकी रेडियस है उसके गुणनफल के रेडियस के स्क्वायर के गुणनफल के बराबर रहने वाला है। तो इसका मात्रक हम क्या निकालेंगे? मात्रक हो जाएगा m का, यानी कि जो मास है उसका तो केजी होता है और जो रेडियस है उसका हमारा ऐसा ही मात्रक होता है हमारे पास है मीटर स्क्वायर। तो यानी कि टोटल हमारे पास मात्रक बन के आ गया किलोग्राम मीटर स्क्वायर। बात करते हैं नेक्स्ट स्लाइड की भैया। नेक्स्ट स्लाइड क्या कहने वाली है? नेक्स्ट स्लाइड कहने वाली है भाई पास्कल इकाई है। पास्कल किसकी इकाई रहने वाली है? तो पास्कल इकाई किसकी रहने वाली है? बात करते हैं हमारी आर्द्रता की, क्या सही है? नहीं सर। बी दाब की, नहीं सर। वर्षा की, नहीं सर। तापमापन की, नहीं सर। तो किसकी रहने वाली भैया? ये ऑप्शन आपको चारों में से ही है, नहीं तो मैं आपको कंफ्यूज करने के लिए बताने वाला था। इसका आंसर मैं बता चुका हूं क्वेश्चन में, आप इसका कमेंट में रिप्लाई करेंगे। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की। ओके, अब इसमें इसका इंपॉर्टेंस थोड़ा बता देते हैं भाई। ब्लेज पास्कल, ये पास्कल कहाँ से आ रहा है? ये भैया एक फ्रांसीसी वैज्ञानिक थे और ये एक गणितज्ञ भी थे, मैथमेटिशियन भी थे। और ब्लेज पास्कल ने दाब का पास्कल नियम दिया था और इन्हीं के नाम पर। ओहो, ये तो हमने आपको आंसर ही बता दिया। दाब का मात्रक क्या आ गया? पास्कल आ गया है, ठीक है। दाब का मात्रक क्या आ गया? पास्कल आ गया है। बात करने वाले नेक्स्ट स्लाइड की भैया। नेक्स्ट स्लाइड क्या कहती है? बिजली के करंट। सर करंट तो बिजली का होता है भैया, करंट का मतलब होती है धारा, ठीक है। करंट तो हमें कंफ्यूज करते हैं हम जनरल वर्ड्स, तो बिजली का करंट यानी कि विद्युत धारा, ठीक है। किसकी बात कर रहे हैं? विद्युत धारा की। पानी का भी करंट होता है भाई, पानी की भी तो लहर होती है, वायु का भी करंट होता है, ठीक है, भाप का भी करंट होती है, भाप की भी धारा होती है। तो हम बात करते हैं विद्युत धारा और उसके एसआई यूनिट की बात करने वाले। तो विद्युत धारा का जो एसआई यूनिट है वो क्या रहने वाला है? सर हमारे पास ऑप्शन है वाट, वोल्ट, कैंडला और एम्पियर। तो इसमें हमारा ऑप्शन रहने वाला है डी ऑप्शन, एम्पियर। एम्पियर क्या है? विद्युत धारा का एसआई मात्रक है और हमारे सेवन स्टैंडर्ड मात्रकों में से भी एक था सर ये। बात कर लेते हैं अब नेक्स्ट स्लाइड की। नेक्स्ट स्लाइड हमारी क्या कहने वाली है? ओके, नेक्स्ट स्लाइड क्या कहने वाली है सर? एम्पियर है यानी बिजली के करंट यानी विद्युत धारा का मात्रक है। वॉट है वो शक्ति का मात्रक है, और सॉरी वाट है वो शक्ति का मात्रक है। वोल्ट, वोल्ट जो होता है वो विद्युत विभव, विद्युत विभव या विभवांतर भी बोल देते हैं, या वी वा बल, नहीं विद्युत वाहक बल का तो नहीं है भाई, विद्युत विभवांतर और विद्युत विभव समझिए इसको। कैंडेला की बात करते हैं। कैंडेला क्या होता है? वो सर दीप्ति की तीव्रता, जो दीप्त प्रदीप्त तीव्रता जिसको हमने पढ़ा था उसका मात्रक होता है, ज्योति तीव्रता भी पढ़ते हैं जिसको हम, ठीक है। बात करते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्या कहता है? दबाव का एसआई मात्रक क्या होता है? दबाव का एसआई मात्रक आपको बताना है और ये ऑप्शन भी आपको कमेंट में लिखना है। इसी के साथ हमारे ये सारे क्वेश्चन होते हैं ओवर, और I hope आपको मात्रकों की हमने सफिशिएंट मटेरियल प्रोवाइड करा दिया है और आगे आप लोग है ना बने रहेंगे तो ऐसे ही हमारे पास एक और वीडियो आने वाली है जिसमें मैं 20 प्लस क्वेश्चन कराने वाला हूँ। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए नमस्कार, बने रहें active academy के साथ।